से कोविड वैक्सीनेशन शुरू होने को लेकर कोरोना वैक्सीन की पहली खेप आज या कल में राजधानी जयपुर आ सकती है। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारियों से बातचीत करी है। तेरह जनवरी तक वैक्सीन की पहली खेप मांगी गई है। वहीं पर आज चिकित्सा सचिव चिकित्सा सचिव सिद्धार्थ महाजन एसएमएस अस्पताल और उनसे जुड़े धनवंतरी पहुंचकर Corona Vaccination सेंटर का उनकी ओर से जायजा लिया गया। इस दौरान एसएमएस मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर सुधीर भंडारी, एसएमएस अस्पताल के मेडिकल अधीक्षक डॉक्टर राजेश शर्मा सहित अन्य चिकित्सक भी वहां पर मौजूद रहे। जहां पर एसएमएस अस्पताल के मेडिकल अधीक्षक डॉक्टर राजेश शर्मा और वैक्सीनेशन के लिए लगाए गए नोडल ऑफिसर्स डॉक्टर धर्मेंद्र और डॉक्टर अनिल दुबे से खास बातचीत की NewsIndia के संवाददाता नीरज शर्मा ने।
कोविड का वैक्सीनेशन शुरू होने वाला है, वैक्सीन आने वाली है और उसके लिए बाकायदा सेंटर भी बना दिए गए हैं। जयपुर के एसएमएस अस्पताल से संबद्ध धन्वंतरी के अंदर जो है सेंटर बनाया गया है, उसका आज निरीक्षण भी सिद्धार्थ महाजन ने किया, जो कि सचिव हैं चिकित्सा विभाग के। हमारे साथ में है एसएमएस अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर राजेश शर्मा जी। शर्मा जी, आज पूरा दौरा भी हुआ है, क्या तैयारी है एसएमएस?
क्या आप, आप भी उस पर डिस्कस कर रहे हो?
देखिए, अभी जो है तैयारियों को लेकर जो है स्वास्थ्य सचिव जी ने दौरा किया था। अभी हमारे एसएमएस हॉस्पिटल में कुल चार जो है हमने वैक्सीनेशन सेंटर बनाए हैं।
मैडम बना मेरे लिए पूछ रहे हो? मेरे को लगा दीक्षा मैम की बोल रहे हो।
ये जो चारों वैक्सीनेशन सेंटर हैं एसएमएस हॉस्पिटल के धन्वंतरी बिल्डिंग है, जो कि ओपीडी बिल्डिंग है, उसकी पांचवी मंजिल पे बनाए गए हैं।
मैडम बना के, मैं तो बनाऊं, मेरे को अपन ने बनाया नहीं टेंथ के बाद से अपन हॉस्टल में बारह साल से हॉस्टल में रह रहे हैं, बनाया नहीं खाना।
प्रत्येक सेंटर को हमने तीन तीन कमरों में डिवाइड किया है कि जो है उसका registration site, vaccination site and observation site.
मम्मी मेरे को बोलती है तू अपने साथ से गालियाँ सुनवाएगी मेरे को।
तो इस तरह से मिला के अभी हमने चार सेंटर बनाए हैं। ज़रूरत पड़ने पे इसकी हम संख्या पाँच, छः, सात जैसी भी पब्लिक का रिस्पॉन्स होगा उसके अकॉर्डिंगली हम इसको बढ़ा सकते हैं।
वो हेल्प करवाए, मैं हेल्प कराऊंगी ना उसकी, वो क्यों बनाएगा नॉर्मली? हाँ जी, तब तो।
हमारे जो आज के निरीक्षण के दौरान जो चिकित्सा सचिव थे वो बिल्कुल संतुष्ट थे। उन्होंने जो पूरी तैयारियां देखी है और उन्होंने कुछ निर्देश भी दिए हैं जिनके अनुसार आगे की कार्रवाई की जा रही है।
तैयारी में हमने पूरा स्टाफ लगा रखा है, सारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रखा है और धन्वंतरी के फिफ्थ फ्लोर पे बिल्कुल सेपरेट एरिया है जहाँ पे वैक्सीनेशन सेफली हो सकता है, वहाँ पे कर दिया। वहाँ पे अरेंजमेंट से सब तरह के अरेंजमेंट हैं। पहले सबसे पहले उसका रजिस्ट्रेशन होगा पेशेंट का। वहाँ रजिस्ट्रेशन के लिए जो अपना वो अपने फ़ोन पे मैसेज लाएगा कि उसके अकॉर्डिंगली वो मैसेज चेक होएगा कि इस इनका रजिस्टर्ड है ये कि नहीं है। फिर उसके बाद उसको नेक्स्ट रूम में जाना होगा, वो वैक्सीनेशन रूम कहलाएगा। वैक्सीनेशन रूम में उससे पूछा जाएगा कि आपको किसी तरह की कोई परेशानी तो नहीं है, पहले कभी कोई रिएक्शन तो नहीं हुई। उसके बाद सब पूछताछ करने के बाद उसके टीकाकरण किया जाएगा। फिर उसके बाद उनको एक नेक्स्ट रूम में बिठाया जाएगा, ऑब्जर्वेशन रूम। ऑब्जर्वेशन रूम में आधा घंटे के लिए उनको बिठाया जाएगा और आधा घंटे तक उनको जब कोई कोई प्रॉब्लम नहीं हुई तो उनको फ्री कर दिया जाएगा।
कोविन सॉफ्टवेयर है, इसकी क्या भूमिका रहेगी?
वेरिफिकेशन के अंदर जैसा मैंने बताया कि रजिस्ट्रेशन जिनका हो चुका है उन्हीं को केवल वैक्सीन लगाना है हमें। तो कोविन सॉफ्टवेयर के माध्यम से हमारे पास प्रत्येक दिन प्रत्येक साइट के लिए सौ बेनिफिशरीज के नाम आएंगे।
वेरीफायर कोविन सॉफ्टवेयर के अंदर उसके नाम को वेरीफाई करेगा आईडी देख करके। उसके वेरिफिकेशन के पश्चात उसको वैक्सीनेशन होगा और वैक्सीनेशन के बाद में उस कोविन सॉफ्टवेयर के अंदर वेरीफाई किया जाएगा कि इस पर्सन को वैक्सीनेट कर दिया गया है। वैक्सीनेशन के बाद में किसी भी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट या एईएफआई अगर आता है तो उसके लिए हमने पूरी व्यवस्थाएं की हैं। ऑब्जर्वेशन रूम के अंदर हम आधा घंटे रखेंगे। एक मॉडरेट टाइप का आईसीयू हमने फिफ्थ फ्लोर पर डेवलप किया है और एक बिग हॉल के अंदर बिग ऑब्जर्वेशन रूम भी बनाया गया है। तो वहाँ पर आधे घंटे में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी आए तो हमारे पास इमरजेंसी आती है तो फिजिशियंस, कार्डियोलॉजिस्ट, न्यूरो फिजिशियंस, बारह डिपार्टमेंट के लोग हमारे पास में यहाँ पे लूप के अंदर रहेंगे और physician, anaesthetist, cardiologist and neuro physician तो वहाँ पर फिफ्थ फ्लोर पर अवेलेबल रहेंगे। पाँच बेड हमने आईसीयू में, मेडिकल आईसीयू में रिजर्व रखे हैं। किसी भी पंद्रह सेंटर्स में से कहीं भी किसी तरह की कोई अगर प्रॉब्लम आती है और उनको इमरजेंसी एडमिशन की ज़रूरत पड़ती है तो हमारे यहाँ डेडिकेटेड जो मेडिकल आईसीयू, जो वर्ल्ड क्लास आईसीयू है, उसके अंदर पाँच बेड उसके लिए रिजर्व रखे गए हैं।
तो एसएमएस अस्पताल में तैयारियाँ जो हैं वृहद स्तर पर की जा रही हैं और ख़ास तौर पर जो अस्पताल अधीक्षक ने और आ, साथ ही नोडल ऑफिसर्स ने जो जानकारी दी कि अलग से आईसीयू की भी तैयारी जो है वो पूरी रखी जा रही है ताकि टीकाकरण के बाद किसी तरह के दुष्प्रभाव आते हैं तो तुरंत उपचार दिया जा सके। निश्चित रूप से जैसे ही ये वैक्सीन यहाँ पहुँचेगी, इनको अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर जो है पहुँचाना शुरू कर दिया जाएगा राज्य सरकार की ओर से। उसके लिए बाकायदा कोल्ड चेन भी विकसित कर ली गई है, आईलार्स जो हैं वो लाए गए हैं और मोबाइल वैन भी यहाँ पर उपलब्ध है। देखना ये होगा सरकार की ओर से, केंद्र सरकार की ओर से राज्यों को कब तक ये वैक्सीन भेजी जाती है। माना जा रहा है कि आज या कल के अंदर वैक्सीन की पहली खेप आ सकती है। कैमरामैन रवि शर्मा के साथ नीरज शर्मा, न्यूज़ इंडिया, जयपुर।